हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका Navodit Study में। आज के लेसन में हम बात करने वाले हैं वन नेशन वन कार्ड योजना के बारे में। ओके, देखेंगे कि ये योजना क्यों लाई गई, इसके क्या फ़ायदे होंगे और इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी। चलिए तो बात करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं वन नेशन वन कार्ड योजना चला कौन रहा है। ठीक है, तो केंद्रीय उपभोक्ता, केंद्रीय उपभोक्ता मामले, खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण मंत्रालय के द्वारा ये योजना शुरू की गई है। ओके, तो इस योजना को क्या हुआ, वर्ष 2019 में राशन कार्ड की अंतर्राज्यीय पोर्टेबिलिटी सुविधा के तहत शुरू किया गया था। इसका एक मतलब समझिए, इंटर स्टेट पोर्टेबिलिटी, इसका मतलब ये होता है कि जैसे आप सिम पहले होता था कि एमपी की सिम है, यूपी की सिम है, अलग अलग। अब क्या हुआ, एक सिम आप पूरे देश में चलाते हो, उसी प्रकार अब राशन कार्ड भी हो जाएगा कि जैसे आप जिस राशन कार्ड से एमपी में ले रहे हो, आप दिल्ली गए तो उसी राशन कार्ड से आप दिल्ली में भी ले सकते हो, या मुंबई गए तो आप वहाँ भी उसी राशन कार्ड से अनाज ले सकते हो। कुल मिला के कहने का मतलब ये है कि इंटर स्टेट पोर्टेबिलिटी होगी, यानी सिम की तरह राशन कार्ड भी हो जाएगा। अब ऐसा नहीं रहेगा कि सिर्फ मध्य प्रदेश का है तो मध्य प्रदेश में मिले, यदि वो एमपी का राशन कार्ड है तो आप देश के किसी भी राज्य में, यानी कहीं से भी अनाज, उचित मूल्य की जो दुकानें होती हैं, जो खाद्य सुरक्षा की दृष्टि से जो सरकार देती है खाना सस्ती दर पे, आप वो राशन कार्ड के जरिए से कहीं से भी खरीद सकते हो। तो कुल मिला के एक शब्द आपको याद रखना है कि वन नेशन वन कार्ड योजना जो शुरू की गई उसका मुख्य उद्देश्य है इंटर स्टेट पोर्टेबिलिटी की सुविधा प्रदान करना, यानी किसी भी स्टेट में जाके आप उस राशन कार्ड के द्वारा खाना ले सकते हो। इसमें एक शब्द यूज किया, किया गया, point of sale, POS machine. क्या होती है, जैसे आप देखोगे कि स्वैप मशीन होती है, आप पे करते हो कार्ड से, ऐसी पॉइंट ऑफ सेल मशीन भी होगी जो आपकी सारी जानकारी ऑनलाइन रखेगी कि आप इस नंबर का जो कार्ड धारक है उसने कहाँ से कितना अनाज अभी तक लिया है। ये इंटरनेट से कनेक्ट रहेगी। मान लीजिए आपका राशन कार्ड मध्य प्रदेश का है, आपने मध्य प्रदेश में अनाज लिया, उसके बाद आप दिल्ली चले गए, आप काम करते हैं दिल्ली में काम करते हैं, आप वहाँ चले गए वही राशन कार्ड लेके, तो अब वहाँ आप कितना अनाज ले रहे हो, मध्य प्रदेश में आपने उस राशन कार्ड से कितना अनाज लिया, ये सारा ऑनलाइन डेटा आपका रहेगा। तो इससे क्या होगा, फ्रॉड रुकेंगे, जो नकली राशन कार्ड होता है वो रुक जाएंगे, और इससे डेटा सबका ऑनलाइन रहेगा, तो क्लियर रहेगा कि हाँ किसी को कम ज़्यादा भी ना मिले और किसी को अनाज देने से मना न किया जाए। जैसे अभी सबसे बड़ी समस्या क्या हुई थी, कोरोना के समय क्या हुआ, लॉकडाउन लागू कर दिया। अब लोगों को जब काम नहीं होगा तो उनके पास खाना नहीं था, अब उनके पास राशन कार्ड था लेकिन उसमें समस्या क्या थी, वो दिल्ली में काम कर रहा है, राशन कार्ड उसका यूपी का है, वो मुंबई में काम कर रहा है, राशन कार्ड बिहार का है। अब उसमें वो खाना नहीं ले सकता था वहाँ पे, तो उसे क्या हुआ, पैदल ही घर आना पड़ा। यदि पहले से सुविधा होती one nation one ration card का, तो वो जहाँ भी होता वहीं उस राशन कार्ड से उसे उचित मूल्य की दुकानों से खाना मिलता, तो उसे घर आने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। और इस तरह से जो पलायन बहुत ज़्यादा हुआ शहरों से गाँव की ओर, ये कम होता, तो लोगों को इतनी ज़्यादा असुविधा नहीं होती। तो पहले इस योजना की चर्चा 2019 से है, लेकिन सबसे ज़्यादा इसका ज़रूरत तब महसूस हुई जब ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का खाद्यान्न की उपलब्धता कम होने की वजह से जब शहरों से गांव की ओर पलायन हुआ, तो इनकी ज़रूरत सबसे ज़्यादा तभी महसूस की गई। तो आपको ये ध्यान रखना है कि इसका मुख्य उद्देश्य क्या है, ठीक है। तो पॉइंट ऑफ सेल मशीनों के माध्यम से आधार कार्ड से जोड़ दिया जाएगा आपका राशन कार्ड। आप दुकान गए, अंगूठा लगाया, आपका सारा डेटा वहां पे उनको दिख जाएगा, कहां से कितना अनाज लिया, आप अनाज लोगे जितना आपके कार्ड में बचा हुआ। ओके, तो क्या होगा कि सार्वजनिक मूल्य की जो दुकानें होती हैं वो सारी इंटरनेट से कनेक्ट हो जाएंगी और आप किसी भी दुकान से अनाज ले पाएंगे ले पाएंगे, ठीक है। तो इस तरह से इस योजना के बारे में आपको ध्यान देना है कि ये क्या है और इसके फायदे क्या होंगे। इसके बाद देखोगे आप कि जो डिपो होते हैं, यानी जहाँ पे अनाज रखा होता है, उनको क्या किया जाएगा, उन डिपो को भी ऑनलाइन जोड़ दिया जाएगा। जब ऑनलाइन उनको जोड़ा जाएगा तो वहाँ भी सारे ए, सारी जानकारी आपके बारे में होगी। और ए, आपके बारे में सॉरी, जैसे डिपो का मतलब है कि जहाँ पे अनाज रखा है, अब अनाज वहाँ से डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है सभी दुकानों के लिए, जो उचित मूल्य की दुकानें हैं उनके लिए खान अनाज कहाँ से आ रहा है, डिपो होते हैं जो अनाज के। अब उन डिपो की भी जानकारी ऑनलाइन रहेगी कि किस डिपो में कितना अनाज है, किस डिपो से कितना अनाज किस जगह गया है। तो वहाँ भी अब क्या होगा कि जो राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम है, लोगों तक उसके लाभ पहुंचेंगे, जानकारी रहेगी कि डिपो से अनाज कितना बाहर गया, डिपो से किस जगह कितना अनाज गया, उसकी भी जानकारी ऑनलाइन, यानी आपको जो अनाज मिलेगा उसकी भी जानकारी रहेगी ऑनलाइन, जो डिपो में संग्रहण करके रखा गया है अनाज उसकी भी जानकारी ऑनलाइन रहेगी। तो कहीं ना कहीं जो फ्रॉड होते हैं, जो जानकारी है कि कितना अनाज है, कितना बांटना है, इन सब की अब जानकारी क्या कर देंगे, सारी ऑनलाइन कर देंगे, तो आसान हो जाएगा। ओके, तो ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद जो मैंने अभी बताया कि पॉइंट ऑफ सेल मशीन क्या है, मशीन वही है जो आप बताएगी कि आपके कार्ड में कितना अनाज बचा है और आपने अभी तक कितना कार्ड अनाज ले रखा है, ठीक है। तो अब आप देखोगे पॉइंट ऑफ सेल शब्द जो यूज है वो आप पॉइंट ऑफ सेल मशीन हो गई, जिसमें आपको सारी जानकारी आपके बारे में रहेगी कि आपने कितना अनाज लिया है और अभी आपका कितना अनाज बचा है। लेकिन पॉइंट ऑफ सेल स्थान, स्थान यदि कहते हैं तो इसका मतलब वो स्थान है जहाँ पे आप जाके अनाज ले सकते हो, उसका पेमेंट कर सकते हो, यानी वह स्थान जहाँ ग्राहक द्वारा वस्तुओं या सेवाओं हेतु भुगतान किया जाता है या यहाँ पर बिक्री कर भी दे हो सकते हैं। यानी जहाँ पे आप क्या ले रहे हो, खरीद रहे हो, जहाँ पे अनाज मिल रहा है वो पॉइंट ऑफ सेल पॉइंट होते हैं, ठीक है। और डिपो ऑनलाइन सिस्टम तो मैंने बता ही दिया है कि क्या है, गोदाम है जहाँ पे अनाजों का भंडार किया जाता है। तो कुल मिला के क्या हुआ, इस जो योजना में है, योजना का उद्देश्य यही है कि एक राशन कार्ड का उपयोग करके देश में आप कहीं भी उचित मूल्य की दुकान से अनाज ले सकते हो। दूसरा होगा कि जितनी भी ये दुकानें हैं इंटरनेट से कनेक्ट रहेंगी, इन इंटरनेट में आपका आधार कार्ड से राशन कार्ड जुड़ा रहेगा, आप वहाँ अनाज लोगे, आपकी सारी जानकारी उनको मालूम होगी। और वो जानकारी यदि आप दिल्ली में ले रहे हो तो आपका जो एमपी का राशन कार्ड है यहाँ आपका डेटा आ जाएगा। यदि आप वापस एमपी में आते हो फिर यहाँ पे लेते हो उन दुकानों से अनाज, तो यहाँ पे मालूम रहेगा कि आपने दिल्ली में अभी तक कितना अनाज ले रखा है, ठीक है। तो ये सारे फायदे रहेंगे पॉइंट ऑफ सेल मशीन से जब आपका लेना देना होगा अनाज का। डिपो ऑनलाइन सिस्टम में वही है कि जितने भी गोदाम है अनाज जहाँ पे रखा गया है उन सबको क्या होगा, आप ऑनलाइन सिस्टम से कनेक्ट कर देंगे। और डिजिटल इंडिया की दृष्टि से ये भी बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि डिजिटल इंडिया का ही जो जो काम है ना कि इंटरनेट की कनेक्टिविटी बढ़ाना है, ठीक है, सभी पंचायतों को भी जोड़ना है इंटरनेट से, तो इसी के अंतर्गत ये डिपो ऑनलाइन सिस्टम। अब इस योजना के अंतर्गत क्या है, 24 राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों के पैंसठ करोड़ लाभार्थियों को इसमें शामिल किया गया है। बहुत महत्वपूर्ण है, कितने, पैंसठ करोड़। तो अभी आपने देखा होगा कि 80 करोड़ लोगों के लिए, जब कोरोना के समय 80 करोड़ लोगों के लिए सस्ती दर पे अनाज देने की बात कही गई थी, तो पैंसठ करोड़ को तो अपन जोड़ देंगे किससे, ए, वन नेशन वन कार्ड से, जिनमें से कुल अस्सी परसेंट लाभार्थी N F S A national राष्ट्रीय फूड सिक्योरिटी एक्ट के अंतर्गत है, जो अब 24 राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों में कहीं भी रियायती दर पे राशन प्राप्त कर सकते हैं। तो इसके लिए यही महत्वपूर्ण है यहाँ पे ये लाइन की रियायती दर पे राशन प्राप्त कहीं भी कर सकते हैं, ठीक है। किसी भी जो जितने भी राज्यों में पोर्टेबिलिटी सुविधा हो जाएगी राशन कार्ड की, उनमें रियायती दर पे किसी भी स्थान पे अनाज ले सकते हैं, ठीक है। अब उनके लिए अपने प्रदेश में आने की जरूरत नहीं है। गरीब मजदूर और ऐसे लोग लाभान्वित होंगे जो जीविका, रोजगार या किसी अन्य कारण से एक राज्य से दूसरे राज्य में प्रवासन कर जाते हैं। कुल मिला के फायदा तो उन्हीं को होना है ना जो काम करने के लिए दूसरे राज्यों में या शहरों में पलायन कर जाते हैं। ओके, तो सबसे महत्वपूर्ण बात यही है इसमें कि अब लोगों को पलायन की जरूरत नहीं पड़ेगी, जहां पे होंगे वहीं पे उनको उचित रेट पे खाना उपलब्ध होगा। ठीक है, तो यही इस योजना के लाभ हैं कि आप सिम की तरह अब आपको बार बार बदलने की ज़रूरत नहीं है, एक सिम पूरे देश में चलाते हो, उसी तरह एक राशन कार्ड आप कहीं भी लेके घूमोगे, आपका डेटा ऑनलाइन हो गया, आधार कार्ड से लिंक है, आप जहां जाओगे वहां लोगे, आपका सारा डेटा ऑनलाइन रहेगा। दूसरी जगह जाओगे उनको मालूम रहेगा कि आप अभी तक इस राशन कार्ड से कितना अनाज ले चुके हो। तो अब आपको कोई ये नहीं कहेगा कि नहीं आप यहाँ से जाओ, ये हमारे यहाँ का राशन कार्ड नहीं है। योजना के लाभ क्या होंगे, इससे पारदर्शिता आएगी। क्यों? क्योंकि सारी चीज़ें ऑनलाइन हो गई, कोई छिपा नहीं सकता कि मैं अभी तक कितना यूज किया हूँ कितना नहीं किया। उसके बाद क्या होगा, एक कार्ड एक योजना पूरे देश में लागू है, तो यानी हर जगह उपलब्ध रहेगा आपको उस राशन कार्ड के माध्यम से खाद्यान्न। दूसरा है, तीसरी जो फायदा है इसका कि नकली या डुप्लीकेट जो राशन कार्ड आते थे अब उनसे बचत होगी, यानी नकली और डुप्लीकेट राशन कार्ड अब नहीं आएंगे। सार्वजनिक वितरण प्रणाली जो है लाभार्थियों को राष्ट्रीय स्तर पे अपनी पसंद की, हाँ एक चीज़ और इसमें कि अब आप बात नहीं है कि किस दुकान से लें, आप जिस भी उचित मूल्य की दुकान में जाना चाहें उस दुकान में आप जा सकते हैं। आप यदि आपको लगता है कि कोई सही से नहीं दे रहा है या कहीं का अनाज ठीक नहीं है या वो नाप तोल ठीक से नहीं करता, तो आप अपनी पसंद की किसी भी दुकान में जा सकते हो। क्यों? क्योंकि वो तो ऑनलाइन सिस्टम है, आप जाओगे आपका डेटा उसमें फीड हो जाएगा कि आपने कितना अभी तक अनाज ले रखा है, तो आप बाध्यता नहीं है कि किस दुकान में आपको लेना है, आप जहां चाहो अपनी पसंद की जगह ले सकते हो। इससे खाद्य सुरक्षा भी होगी। जो मजदूर दूसरे राज्यों में या शहरों में जाते हैं उनके सामने खाद्य सुरक्षा का संकट रहता था, तो इससे वो खाद्य सुरक्षा का संकट भी खत्म हो जाएगा। अब एक फायदा ये भी होगा कि जो हमारे सतत विकास लक्ष्य होते हैं, जैसे गरीबी को दूर करना, भुखमरी को दूर करना, ठीक है, हेल्थ सिस्टम को सुधारना, कुपोषण को दूर करना, ये सारे जो लक्ष्य हैं उनमें से एक है भूख को खत्म करना। 2030 का जो सतत विकास लक्ष्य है उनमें से एक है भूख को खत्म करना। कैसे खत्म होगी? जब सबको खाद्यान्न उपलब्ध होगा। तो जब सबको खाद्यान्न उपलब्ध होगा, उसका सिस्टम यही है कि एक ऐसा राशन कार्ड बनाओ कि जो व्यक्ति जहां है वहां किसी भी स्थिति में रह रहा है वहां पे वो अनाज ले सकता है। उसको ऐसा नहीं है कि यदि उसका काम बंद हो गया कोरोना की वजह से या अन्य किसी वजह से उसको काम नहीं मिल पा रहा है तो सीधे उसे अपने घर आना पड़े। यदि नहीं मिल पा रहा तब भी वो राशन कार्ड के माध्यम से अपना वहाँ पे खाना लेके कुछ दिन अपना काम चला सकता है। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 के तहत सभी लोगों को अनाज की उपलब्धता सुनिश्चित होगी। तो अब यदि आपसे लिखने को आता है या आप पूछता है मल्टीपल चॉइस में कि इस योजना के लाभ क्या है, तो आप, मुझे उम्मीद है कि आप सारे लाभ जो समझ पा रहे होंगे कि पूरे देश के लिए लागू हो गया, नकली जो सिस्टम थे राशन कार्ड वो खत्म हो जाएगा, ऑनलाइन कनेक्ट होने से पूरे देश में डेटा रहेगा कि आप कहाँ से कितना ले रहे हो, ठीक है। अब प्रवासी मजदूरों को तुरंत घर नहीं भागना पड़ेगा यदि उनको काम नहीं मिलता है, तो ये सारी चीज़ें हैं जो फायदा रहेगा इससे। अब इसमें कुछ चुनौतियां भी हैं, हमने बोल तो दिया लेकिन इतना आसान नहीं है। क्यों नहीं इतना आसान? आप देखो, आंकड़ों की कमी, यानी आप कैसे कहोगे कि मध्य प्रदेश से कितने मजदूर मुंबई के लिए जाते हैं, कितने मजदूर दिल्ली के लिए जाते हैं, कितने मजदूर अन्य राज्यों के लिए या अन्य किसी शहर के लिए जाते हैं, ऐसे डेटा होना बहुत ज़रूरी है। अभी सटीक डेटा हमारे पास नहीं होते कि कितने मजदूर पलायन करते हैं। सबसे बड़ी बात ऐसा भी है कि मजदूरों का पलायन मौसम के अनुसार भी होता है। यदि किसी के थोड़ा बहुत खेती है तो एक मौसम में आके खेती करता है, अगले मौसम में वो दूसरे शहरों में काम करने चला जाता है। तो ये सारे डेटा होना बहुत ज़रूरी, तभी तो आप दिल्ली में मालूम होना चाहिए ना कि वहाँ की दुकानें उचित मूल्य में दुकान, मान लीजिए एक लाख लोगों के लिए उन्होंने अनाज वितरण रखा है अपनी दुकान में, लेकिन किसी मौसम विशेष में वहाँ तीन लाख लोग पहुँच गए तो वो तो दुकानों में भी, उचित मूल्य की दुकानों में भी अनाज नहीं उपलब्ध होगा। तो एक डेटा की ज़रूरत है कि किस क्षेत्र में कितने लोगों का पलायन हो रहा है, कितने लोगों को वो क्षेत्र रोजगार दे पा रहा है। यदि ये डेटा नहीं होगा तो इसमें भी समस्या जाएगी। क्यों? क्योंकि पता ही नहीं रहेगा। मान लीजिए एक एक दुकान की क्षमता है कि हम एक लाख लोगों को अनाज बांटेंगे, लेकिन वहाँ पे पहुँच गए तीन लाख लोग, ठीक है, तो फिर वो वहाँ तो दिक्कत हो जाएगी ना, कमी हो जाएगी। किसी जगह एक लाख लोगों की क्षमता है बांटने के लिए, वहाँ के पचास लोग लाख लोग दूसरी पचास हज़ार लोग दूसरी जगह चले जाए, तो वहाँ का जो पचास हज़ार लोगों का अनाज है वो कहाँ जाएगा। तो इस तरह का एक डेटा बहुत ज़रूरी है कि किस समय लोग कितने पलायन करते हैं, तो उस हिसाब से वहाँ पे अनाज की उपलब्धता होनी चाहिए। दूसरा विवाद भी उत्पन्न होंगे। क्यों? क्योंकि उचित मूल्य दुकानों के पास विवाद होने की यही है कि कहीं कहीं अधिक कार्ड धारक पहुंच जाएंगे, कहीं कहीं कार्ड धारक कम रहेंगे, तो इससे भी कार्ड धारकों की जब संख्या निश्चित नहीं रहेगी तो ये भी एक विवाद का कारण बन जाएगा। लॉजिस्टिक मुद्दे यही है कि जो दुकान के उचित मूल्य की दुकान के जो विक्रेता होते हैं उनके यहाँ जो मासिक आधार पे जो पंजीकृत लोगों की संख्या है वो फिक्स नहीं रह जाएगी। अभी जैसे फिक्स होता है कि इस मंथ में यहाँ से इतने लोगों को खाद्यान्न का वितरण होना है और उसके बाद क्या रहेगा, फिक्स नहीं रहेगा, कभी कोई कहीं भी आके ले सकता है, दूसरी दुकान में अगली बार जा सकता है। तो ये कुछ ऐसे मुद्दे हैं कि इससे संख्या निर्धारण करने में मुश्किल हो जाएगा। फिर है कि कम अवधि के लिए प्रवासन, बहुत सारे ऐसे होते हैं जो दो माह के लिए जा रहे हैं काम करने बाहर, फिर वापस आ जाते हैं, तो वहाँ दो माह उस दुकान में लेंगे, अगले माह से वहाँ नहीं रह जाएंगे, वो लोग दूसरी जगह आ जाएंगे। तो ये सारी ऐसी समस्याएं कि डेटा वहाँ पे खाद्यान्न की कमी भी हो सकती है उस दुकान में जहाँ संख्या अचानक से बढ़ जाए। इंटरनेट और संरचना की कमी, हमने बोला कि पॉइंट ऑफ सेल मशीन है, उनके माध्यम से सभी का वितरण होगा और डेटा रखा जाएगा, पॉइंट ऑफ सेल मशीन। तो फिर पॉइंट ऑफ सेल मशीन के लिए इंटरनेट, और इंटरनेट की कनेक्टिविटी अभी हर जगह नहीं है, ठीक है। तो पहले तो आप पूरे देश में इंटरनेट की कनेक्टिविटी को अच्छा करिए, गांव-गांव में इंटरनेट। यदि आप इंटरनेट कनेक्टिविटी नहीं होगी तो वो कैसे डेटा रखेंगे कि कितने लोग आ गए, कितने लोग चले गए।
पता चलो लाइट नहीं है, लाइट का वेट कर रहे हैं, अच्छा लाइट आ जाए उसके बाद कनेक्ट करके चार्ज करके हम मशीन को फिर से आप, तो इस तरह की समस्या है कि लाइट प्रॉपर रहे, इंटरनेट की संरचना रहे और स्पीड भी ठीक रहे, ओके, तभी ताकि लोग आएँ और उनको तुरंत अनाज दिया जा सके। ईपीओस मशीनों की कमी, जिन मशीनों के माध्यम से डेटा रखा जाना है उनकी भी कमी है, तो इलेक्ट्रॉनिक पॉइंट ऑफ सेल मशीनों की भी कमी है, तो इसको भी आपको ध्यान रखना होगा। तो ये कुछ चुनौतियां हैं इसी के अंतर्गत जो आपको ध्यान रखनी है कि क्या-क्या समस्या आ सकती हैं इसको लागू करने में। तो आंकड़े की पर्याप्तता ना होना, विवादों की उत्पन्न होने की संभावना, लॉजिस्टिक मुद्दे यानी एक उचित मूल्य की दुकान में चेंज होते रहेंगे तो ये समस्या है। कम अवधि के लिए जो लोग जाते हैं फिर वापस आ जाते हैं तो उनकी संख्या कहाँ काउंट की जाए, किस कि अभी दिल्ली में है कि अभी मुंबई में है कि अभी एमपी में वापस आ गए, तो ये थोड़ा सा ये भी एक समस्या है, इंटरनेट और संरचना और ईपीओस मशीनों की कमी। तो इस तरह से इस योजना में आपको इतनी पॉइंट याद रखना है कि इसकी चुनौतियां क्या है लागू करने में। तो जो रेड कलर से मैंने किया है, यदि आप सिर्फ उनको भी देख लेंगे तो आपका काम चल जाएगा लिखने के लिए, ठीक है। आंकड़ों की कमी, विवाद, ओके, कम मशीनें, इंटरनेट की कमी, ये सारी चीज़ें आप यदि याद रखेंगे तो आपको लिखने में आसानी होगी। उसके बाद आपको लाभ पता ही हो गए, ठीक है, पारदर्शिता आएगी, कहीं से भी अनाज ले सकते हैं, खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित होगी, नकली जो राशन कार्ड है उनमें कमी आएगी। इसके अलावा आपको दो तीन डेफिनेशन देख लेने की, पॉइंट ऑफ सेल क्या होता है, डिपो ऑनलाइन सिस्टम का मतलब क्या है, जैसे मल्टीपल चॉइस में पूछ दे, और इस तरह से कंप्लीट हुआ बस। तो वन नेशन वन कार्ड का मतलब जिस तरह से एक सिम से पूरे देश में आप बात कर सकते हो या किसी भी स्टेट में जा सकते हो, उसी तरह वन नेशन वन कार्ड से एक राशन कार्ड से आप सभी राज्यों में कहीं भी उचित मूल्य की दुकानों में अनाज ले सकते हो, जिनको पोर्टेबिलिटी सुविधा जिन राज्यों में उपलब्ध है, ठीक है, सिर्फ उन राज्यों में आप जाओगे तो उसी का ये फायदा है। तो क्या होगा, कोरोना जैसे संकट यदि फिर से कभी आता है तो लोगों को सिर्फ खाने की वजह से, खाद्यान्न उपलब्धता ना होने की वजह से उनको पलायन नहीं करना पड़ेगा कि वापस पैदल चले आ रहे हैं, ठीक है, हजार हजार किलोमीटर लोग पैदल चल के अपने घर आए, तो इस तरह की समस्याएं अब ना हो, इसीलिए वन नेशन वन कार्ड योजना का विस्तार किया गया है। ओके, तो ये कंप्लीट हुआ। Okay, thank you.